नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि मेलापिक प्लस κ्रीम का उपियोग किन पनिशन्स में पनिशन्स में किया जाता है मेलापिक प्लस क्रीम की वज़ह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि मेलापिक प्लस क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में मेलापिक प्लस क्रीम को लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है मेलापिक प्लस क्रीम का उप्योग चेहरे पर दाग, धब्बों, निशान वजाईयों को हटाने के ये किया जाता है आखों के नीचे काले घेरे होने पर यानि डार्क सरकल्स होने पर भी मेलापिक प्लस क्रीम का उप्योग किया जाता है मेलापिक प्लस क्रीम त्वचा पर दाग धब्गों और डार्क स्पोर्ट्स को हटा कर त्वचा के रंग को साफ वगोरा करती है इसके अलावा डर्मेटाइटिस और मेलाजमा की समस्या होने पर भी मेलापिक प्लस क्रीम का उप्योग किया जाता है मेलाजमा होने पर तवचा पर काले रंग के पैच हो जाते हैं जो शरीर में हार्मोनल बदलाव या सूरज की धूप की वजह से भी हो सकते हैं मेलाजमा की समस्या सबसे ज्यादा महिलाओं में होती है लेकिन मेलाजमा की समस्या पुरुशों में भी हो सकती है मेलापिक प्लस क्रीम का उपयोग महिलाएं वह पुरुष दोनों ही कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो खृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें अब हम दिसकस करेंगे कि मेलापिक प्लस क्रीम को कैसे लगाना रेकमेंडेड होता है मेलापिक प्लस क्रीम को दिन में एक बार और रात को सोने से पहले लगाना रेकमेंडेड होता है मेलापिक प्लस क्रीम को रात को सोने से कम से कम 30 मिनट पहले लगाना चाहिए मेलापिक प्लस क्रीम को लगाने से पहले आपको अपने हाथों वा चेहरे को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए. आप अपने चेहरे को फेस वाश या साबुन की मदद से भी धो सकते हैं. और उसके बाद आपको अपने हाथों और चेहरे को एक साफ कपड़ की मदद से साफ कर लेना चाहिए और चेहरे को कम से कम 10 मिनट अच्छी तरह सुखाने के बाद मेलापिक प्लस क्रीम की एक पतली लेयर चेहरे के प्रभावित एरिया पर लगानी चाहिए मेलापिक प्लस क्रीम को एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगाना चाहिए और मेलापिक प्लस क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए मेलापिक प्लस क्रीम को आख मुह और नाख के किनारों के पास लगाना रेक में देड नहीं होता है इसलिए मेलापिक प्लस क्रीम को आख, मुह और नाख के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि मेलापिक प्लस क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में मेलापिक प्लस क्रीम को लगाना रेकमेंदेव नहीं होता है। जब तक आप मेलापिक प्लस क्रीम को लगा रहे हैं, तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए। क्योंकि मेलापिक प्लस क्रीम की वजह से त्वचा धूप के प्रती बहुत स्यादा संबेदनशील हो जाती है और जिसकी वजह से संबर्ण होने का रिस्क अधिक हो जाता है। अगर आपको किसी कारणवश धूप में जाना भी पड़ता है तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रियोग कर सकते हैं। मेलापिक प्लस क्रीम को केवल रात के समय ही लगाना रेकमेंडेड है। मेलापिक प्लस क्रीम को आखों के नीचे या आखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि मेलापिक प्लस क्रीम की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। मेलापिक प्लस क्रीम की वजह से त्वचा में जलन, खुझली या लालपन हो सकता है। अगर आपको मेलापिक प्लस क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में लालपन जलन या खुझली ज्यादा होती है या लंबे समय तक बनी रहती हैं। तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। मेलापिक प्लस क्रीम का उप्योग लंबे समय तक यानि कई महीनों तक करने से त्वचा पतली हो सकती है। और त्वचा का कलर डार्क भी हो सकता है। इसलिए बार-बार बिना डॉक्टर की सलाह के मेलापिक प्लस क्रीम को नहीं लगाना चाहिए। और मेलापिक प्लस क्रीम को केवर उतने समय तक ही लगाना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने मेलापिक प्लस क्रीम को लगाने की सलाह दी है। कुछ व्यक्तियों में मेलापिक प्लस क्रीम को लगाने के बाद त्वचा की एक पतली लेयर पप्री बन कर उतर सकती है और मेलापिक प्लस क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में अस्थाई तोर पर सूखापन हो सकता है अगर आपको तवचा में सूखापन ज्यादा होता है, तो आपको सुभा उठने के बाद अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से धो लेना चाहिए और उसके बाद आप वैसलीन या कोई अन्य मॉस्टराइजर क्रीम लगा सकते हैं, ताकि आपकी तवचा में सूखापन, खुजल और जलन ज्यादा न हो, अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं मेलापिक प्लस क्रीम को लगा सकती है, या नहीं, प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए मेलापिक प्लस क्रीम का उप्योग करना रेकमें इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मेलापिक प्लस क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मेलापिक प्लस क्रीम को नहीं लग चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मेलापिक प्लस क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं सकते हैं